Hello everyone, welcome to bit manipulation series. तो आज हम लोग leetcode का एक इजी लेवल क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। तो हमारा प्रॉब्लम है Power of Two. तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट में एक गिवन है कि हमारे पास एक इंटीजर एन है और हमें ये बताना है कि वो इंटीजर एन जो है वो Power of Two है या नहीं। अगर वो Power of Two है तो हमें ट्रू रिटर्न करना है और अगर वो नहीं है तो हमें फॉल्स रिटर्न करना है। तो आइए हम लोग इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। जैसे हमारा प्रॉब्लम है Power of Two और यहाँ पे हम लोग का एक n is equal to sixteen दिया हुआ है। तो हम लोग इसको देखेंगे तो ये टू पे power four is equal to sixteen होता है, मतलब ये Power of Two है, तो हम लोग ट्रू रिटर्न कर देंगे। वही अगर एन बराबर फोर्टीन ले ले तो ये Power of Two नहीं है, तो हम लोग को यहाँ पे फॉल्स रिटर्न करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग एक ब्रूट फोर्स अप्रोच लगाएंगे। तो ब्रूट फोर्स में हम लोग देखेंगे, जैसे हमारा एन बराबर सिक्सटीन था तो हम लोग यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करेंगे कि जो भी अगर Power of Two है तो उसको टू से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर हमेशा जीरो ही आएगा। जैसे सिक्सटीन को डिवाइड किए टू से तो ये रिमाइंडर आया जीरो, तो सिक्सटीन को मॉडुलो किए टू से तो रिमाइंडर जीरो ही आया। तो हम लोग इसमें एक लॉजिक लगा सकते हैं। जैसे हमारा लॉजिक हुआ while n modulo two is equal to zero, तब तक तब हमें n is equal to n by two कर देना है और फिर लास्ट में हमें एक चीज़ चेक करना है, return n is equal to one. तो ये क्या चीज़ है वो हम लोग अभी देख लेते हैं। जैसे हमारा n is equal to sixteen था तो हम लोग सिक्सटीन को मॉडुलो टू से किए तो ये जीरो आया, ठीक है। अब जीरो जब आ जाता है तब हम लोग क्या करते हैं, उसको n को n बाई टू कर देते हैं। तो सिक्सटीन बाई टू किए एट आया। तो अब हम लोग एट को चेक करेंगे, तो एट मॉडुलो टू पे गए तो ये भी जीरो आया। तब हम लोग एट बाई टू किए तो फोर आ गया। अब हम लोग फोर का चेक करेंगे तो फोर मॉडुलो टू जो किए ये जीरो आ गया। तो अब फोर बाई टू किए तो ये टू आया। अब टू पे चेक किए तो टू मॉडुलो टू ये भी जीरो आया। अब टू बाई टू किए तो ये वन आ गया। तो जो भी अगर Power of Two होगा वो इतना प्रोसेस करने के बाद लास्ट में वन ही आएगा। जैसे सिक्सटीन का हो गया, अब हम लोग एट का कर लेंगे तो एट का देख ही लिए, थर्टी टू का भी करेंगे तो लास्ट में जाके वन ही आएगा। और अगर जो भी Power of Two नहीं होगा, जैसे हमारा n is equal to fourteen यहाँ पे ले लेते हैं, n is equal to fourteen यहाँ पे लिए, तो हमारा पहला स्टेप क्या था, हम लोग n modulo two करते हैं, अगर ये जीरो आ जाता तब आगे बढ़ते, तो फोर्टीन मॉडुलो टू किए तो ये जीरो आया। तो अब हम लोग फोर्टीन बाई टू कर दिए, अब सेवन आ गया। अब सेवन का चेक किए तो सेवन मॉडुलो टू किए तो यहाँ पे वन आ गया, तो यहीं पे हम लोग रिटर्न कर देंगे फॉल्स।
क्योंकि हम लोग वाइल लूप यहाँ पे लगाए हैं तो यहाँ पे बाहर निकल जाएगा n is equal to seven, तो n is equal to one यहाँ पे ए रिटर्न फॉल्स कर देगा। तो इस अप्रोच का Time Complexity देख लें तो Time Complexity हो गया इस अप्रोच का big O of log n, और Space Complexity हो गया बिग ओ ऑफ एन वन। तो ये Time Complexity big O of log n क्यों हो गया वो देखते हैं एक बार। जैसे ये स्टेप है ना, ये मेनली इस पे डिपेंड कर रहा है हमारा Time Complexity, क्योंकि फर्स्ट इटरेशन के बाद हमारा एन है, सेकेंड के बाद एन बाई टू हो जाएगा, थर्ड के बाद एन बाई टू पे पावर टू हो जाएगा। तो के इटरेशन के बाद ये अगर वन ही होगा, लास्ट में आके इसको वन ही होना है अगर वो इवन है तो, तो के के बाद वन हो जा रहा है। तो दे, देखें यहाँ पे जैसे एन बाई टू पे power k is equal to one हो गया, तो n is equal to two पे पावर के हो गया। अब दोनों तरफ अगर हम लोग लॉग लगा दें, लॉग टू एन, तो ये हमारा के हो गया, तो ये यही हो गया हमारा Time Complexity big O of log n. तो हम लोग इसको Bit Manipulation के through big O of one time में भी सॉल्व कर सकते हैं। वो देखिए वो कैसे करेंगे। तो ये हो गया हमारा Bit Manipulation अप्रोच। इसमें हमें क्या करना है, हम लोग एक चीज़ देखेंगे कि जो भी Power of Two होगा ना, उसमें नंबर ऑफ वन जो होंगे वन ही होंगे। जैसे यहाँ पे फोर देखिए, फोर का होता है वन जीरो जीरो बाइनरी, एट होता है वन जीरो जीरो जीरो, सिक्सटीन होता है वन जीरो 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 जीरो। तो ये सब में देखिए तो नंबर ऑफ वन कितने हुए, वन ही है। एक और चीज़ है जो ये जैसे थ्री बिट का स्मॉलेस्ट नंबर है, ये फोर बिट का स्मॉलेस्ट नंबर है, फाइव बिट का स्मॉलेस्ट नंबर है। तो एक दो चीज़ ऑब्जर्व किए, तो हम लोग एक और चीज़ ऑब्जर्व करेंगे। जैसे अगर हम लोग, अगर हमारा n is equal to sixteen है तो ये हो गया फाइव बिट स्मॉलेस्ट नंबर। तो अगर एन माइनस वन करेंगे जो होगा फिफ्टीन, वो होगा फोर बिट लार्जेस्ट नंबर। तो अगर हम लोग ऐसे कर दें कि अगर हम लोग दोनों का एंड ले लें, तो जैसे सिक्सटीन का हो गया one double zero double zero और फिफ्टीन वन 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 वन, इसका एंड किए तो हमारा जीरो आ जाएगा। वैसे ही अगर एट और सेवन का किए तो n is equal to eight है हमारा, n minus one is equal to seven, अगर दोनों का एंड करेंगे तो एट हो गया one zero zero zero, seven हो गया वन वन वन, दोनों का एंड करेंगे तो ये भी जीरो आएगा। तो हम लोग एक चीज़ ऑब्जर्व किए कि जितने भी Power of Two होंगे अगर उनके एन माइनस वन के साथ उनका एंड किया जाए बिटवाइज एंड, तो वो जीरो ही आएंगे हमेशा। तो ये हम लोग का Time Complexity ले रहा है बिग ओ ऑफ वन।
और Space Complexity भी बिग ओ ऑफ वन ही ले रहा है। तो इसको आइए हम लोग कोड करके देख लेते हैं कि कोड कैसे करेंगे इसका। तो पहले हम लोग अपना ब्रूट फोर्स अप्रोच लगाते हैं। ये हो गया हमारा ब्रूट फोर्स। ब्रूट फोर्स में हम लोग क्या किए थे, हम लोग एक चीज़ देखेंगे, अगर जैसे हमारा कंस्टेंट यहाँ पे देखें तो कंस्टेंट हमारा यहाँ पे निगेटिव भी है, तो हम लोग पहले एक निगेटिव नंबर के लिए कंस्टेंट लगा दे। अगर if n less than equal to अगर जीरो हुआ हमारा तो ये हमेशा फॉल्स होगा। उसके बाद हम लोग ब्रूट फोर्स में जाएँ तो हम लोग का था वाइल जब तक एन मॉडुलो टू अगर जीरो है तो हम लोग क्या करते थे, हम लोग n is equal to n by two कर देते थे। और उसके बाद हम लोग इतना करने के बाद हम लोग को लास्ट में अगर n is equal to one आ जाता था तो हम लोग का वो हो जाता था Power of Two. अगर कुछ और आया तो वो हो गया Power of Two नहीं है, तो ये हो गया। इसको हम लोग रन करके देखते हैं एक बार। तो ये हमारा टेस्ट केस रन कर गए। अब फाइनल सबमिशन करते हैं तो फाइनल सबमिशन भी हो जाना चाहिए। तो ये फाइनल कोड फाइनल सबमिशन भी एक्सेप्ट कर लिया। तो ये हमारा ब्रूट फोर्स था जिसका Time Complexity था हमारा बिग ओ ऑफ लॉग एन। अब हम लोग जो ऑप्टिमाइज अप्रोच था ये हम लोग कर देते हैं, जिसका Time Complexity हो गया होगा बिग ओ ऑफ वन। इसमें हम लोग क्या किए थे, हम लोग को बस रिटर्न कर देना है जो एन है हमारा उसका एंड कर देना है एन माइनस वन के साथ, और अगर ये जीरो आ जाए तो ये हमारा अगर जीरो एक कंडीशन सेटिस्फाई कर जाए, जीरो आ जाए तो वो होगा हमारा Power of Two. इसको भी हम लोग रन कर देते हैं। तो इसका भी हम लोग का सारा टेस्ट केस एक्सेप्ट कर लिया और फाइनल सबमिशन के बाद तो हमारा कोड दोनों अप्रोच से फाइनल सबमिट हो गया है। तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।